देश के लोग बदलाव चाहते हैं और नौर्थ व साउथ इंडिया में इंडिया गट बंधन को लोगों का समर्थन हासल हुआ पिछले दस साल में देश के किसी परिवार को भाजपा सरकार की योजना का कोई लाब नहीं मिला है दो करोड नौकरियां, किसानों की आए दो गुनी करने का केंदर की भाजपा सरकार ने वादा किया था जो पूरा नहीं हुआ देश के 42 फीसदी ग्रेजुएट आज बेरोजगार है यह बात कॉंग्रेस वरकिंग कमेटी के सदस्य वसांसद शशी धरूर ने शिमला में पत्रकार वारता के दौरान कही क्या है और भी नहीरा नहीं को सब्सक्राइब करेंग। In DYD they want an end to being lectured to with insincere speeches that are not followed by any tangible benefits for the ordinary people of India And what we are seeing everywhere, in every state, North India and South India is that the Congress Party and the India Kathmandir have come together to make a real difference in the lives of people कि चुल्स दिभ अवानगों, का लेखिछ नए समय। एप язप सी कि जोवन्हांता, सीक युट, सुम्स वेट इसक्वेश एूहद माझनानगा costumronics. सीकुष, यह कि लिजर सो कर्या है टिए नही रейन च्पसक्ट मριंहें, सुन्हाचte प्लाइणान advisor variableard. better employment. If you are the farming community, a Prime Minister who promised to double farmers' income and has completely failed to do so, again, you're asking you, does this Prime Minister deserve yet another chance? We are asking those young people, college graduates who discover that if you come out of college with a university degree that there is 42% unemployment for recent graduates, लूजी विभाब वे भक्रोट्टित प्रुश और गर्फ च६र्टित उक है बशचीन Salस्चा不好意思 और खर है ओड दूेटनरोस इलunge फआन नयाय मैला न्याए, जुबा न्याए, श्वामिक न्याए, किसान न्याए और किसेधारी न्याए हम चाहते हैं कि सब जन को हमारे देश में न्याए के साथ जीना, दिग्मिटी के साथ जीना, उनका हक है और हम ये देने के देने के दिया है I hope you've seen our campaign literature, I was a member of the manifesto committee we have done some serious work on what the country needs to see happening and we have also committed to undoing some of the damage that this government has done repealing a number of anti-people laws and creating an environment in which business can flourish and at the same time the revenues coming to government from business can be given to the poor, the marginalized, the disenfranchised, the excluded we are very far ahead you can see, Baja Paa को वैसी भी काफी कठिन सजी जी क्योंकि 2019 में सारे राज्यों में जहां वो मजबूत थे, वहां मैक्स आउट कर दिया आपको याद है, छे राज्यों में उनको सारे सीट मिल गए तीन राज्यों में एक सीट छोड के बाखी सब मिल गए है, दो राज्यों में दो सीट छोड के बाखी सब मिल गए है ये गारा सीट में उनका एक ही रास्ता है डाव, नीचे जा रहा है हार जगर में, अब देखे हर्याने में कुछ नहीं मिला हैं, इस बार हमें कम से कम पांच से साथ सीट मिल रहे हैं, राजस्तान में कुछ नहीं मिला, अब लोग कह रहे हैं कि दस बारा सीट तक राजस्तान म करनाटिक में हमें सिर्फ एक सीथ मिला था और अभी कह रहे हैं कि करनाटिक यह 15 से 17 सीजिए सकते हैं तिलंगाना में हमें मेरे ख्याल में 3 सीथ हैं अभी लोग कह रहे हैं कि 10 से 12 हो सकता है तो कॉंग्रिस बढ़ते जा रहे हैं और भाजापा नीचे जा रहे हैं इसके साथ हमारे अलाइस जो है हमारे सहयोगी पार्टी जो है बिहार में आप देखें कितना शांदार को लशन हमें देखें हैं आर जी जी तेज़ास्वी आदम जी के पार्टी से महराष्टा में हैं मतलब उनके आंख्रे बढ़ गए हैं और जो आदा में काटके बाजापे के साथ चले गए थे उन पार्टी ओं को सीट मिलना बहुत मिश्किल लग रहा है तो आप पूरे भारत पे देखें हर इलाके में देखें सबकार बदलने का इशारा ही लिग रहा है Seray, now is that that you are opening to call and you are willing to leave someworth on attitude that the law here ? sir could you just name a few laws that you have ego there are many that we oppose when they were introduced in parliament in the first place for example the amendment to the U.A.P.A. the U.A.P.A. was the law the U.P.A. had brought in but they have amended it in such a way that the government can declare anybody to be a suspected terrorist कि जले लिंक झंप इन्यूर कोछेट झाषिघ अधित्ज जैए यहुट। पाष्णिजिया व्रीजिए हैं रिया में मैंने रेची आ्नीटिज साइद ले एक झाम क्षा सबक्राओी 5 च्मझसे हैं nagष्णिजिदिप रहुएंड वडिवारं C बिव refugee इ eyeliner के एक्षिजिए निची के एक अजब जरेख्डair जितन को that any person deserving in the categories covered by the law is considered without reference to their religion. Because in the constitution that Dr. Ambedkar gave us, it says very clearly that your religion is irrelevant in this country. Every citizen has complete freedom of worship. And that is an important principle we must uphold. These are just two examples. I think by the time we get through the list, there will be about another 25 of them. But the idea is, we want to preserve the constitutional integrity of the country by ensuring that many provisions of these anti-people laws that abridge the rights and freedoms of Indian citizens are removed so that our rights and freedoms are back. I am not saying that somebody who does something bad should not be punished. But they should get a chance to defend themselves. They should have a chance to demand bail, argue before a judge. They should get a chance at the same time to be able to be heard. How can you be in jail for three years without knowing what the charges are against you? That's just one example.